तो प्रेंड देखी आज हमारे गर नाई आ गया है फोर हमारे अस्वेंड की सेविंग कर रहा है और कटिंग करेगा क्योंकि पती के पेर में बहुत चोट अबड़ी तो वैब ना बेट सकते है ना चल सकते है तो एस ही लेटे-लेटे ही करा रही है और ये बाई गर पे ही आ ग सब बहुत अच्छे लोग है इस चीज की जूर्त होती है उन्हें अगर बुला लेते है और घरे आ जाते है कोई घरा जे है वह दुखांते होगे तो भी करेंगी नहीं गरफे आ जाती है वह फत अच्छे लोग gesagt तो यह लड़का कर रहा है ini। मैं इसपला इधर साइड में मांची बना रही थी । नवी जो पहले मांची थी वह बढ़ी है तो छोटी मांची बना रही थी कि जगह बहुत कम है हमारी जगह बहुत ही कम है इसलिए मांची डाल देते हैं तो इदर गूमने की जगह नहीं रहती है इसलिए छोटी मांची बना रही थी नहीं आज वीडियो बना रही है मिरवेटी तभी फोन को इदर उदर कर रही देखना अच्छे से नहीं बना रही है और उपर जो लाइट जल रही है वही उपर जम कर रही है तो पलस्तर किया हुआ है अभी होली के बाद हम जाएंगे तब यह पलस्तर पुड़ा के एक सरा कराएंगे तब पता चले ज़िए पेर जुड़ गया या नहीं जुड़ा है लेकिन अभी तो इसे ही रखना पड़ेगा अगर चोट उपर होती तो साइध ठीक जल्दी हो जाता लेकिन यह तो एडी की चोट है इसलिए टाइम लग रहा है दो मीने का रेश्ट दिया है डोकटर ने तो देखते हैं कितने दिनों में सही होगा क्लिनिक बना ली हमने गर पर ही उनकी आसपास याते हैं वो कहते हैं इसी दौकर से लेने अच्छी दवा देते हैं यह पर आते हैं और हमारे अस्वेंड है बच्चों के डोक्टर यह चोटा सा लड़का है ज्यादा उम्बर नहीं है इसकी 18 यह सा डेठार इतनी किया है लेकिन बहुत सुन्दर उसने कटिंग किये देखना कि यह अभी बीए की ट्यारी कर रहा है इसलिए आप यंदर का लगा लो जो बीए में होगा कितना कोगा लेकिन नाई का बेटा बहुत ही सुन्दर कटिंग करता है देखना जरिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में